आपदा प्रतिक्रिया बल एनडीआरएफ और एसडीआरएफ ने बाढ़ की स्थिति के कारण खतरे में पड़े लोगों को निकालने के लिए पारशिवनी तहसील कार्यालय के तालुका खोज और बचाव दल को प्रशिक्षित करने के लिए सोमवार को नवेगांव में पेंच बांध जलाशय में आपदा प्रबंधन कार्यशाला का आयोजन किया, जहां आपदा की स्थिति में खोज और बचाव कार्य कैसे करें, नाव को कैसे संभाले और खुद को और नागरिकों को बाढ़ से कैसे बचाएं, इस पर मार्गदर्शन देकर प्रशिक्षण दिया गया।
पेंच जलाशय में बढ़ते जल स्तर के कारण पेंच जलाशय के द्वार खोल दिए जाते हैं और पेंच नदी के माध्यम से कनान नदी में पानी छोड़ा जाता है। इससे कई गांवों में बाढ़ की स्थिति पैदा हो गई है। केंद्रीय और राज्य आपदा मोचन बल के एनडीआरएफ और एसडीआरएफ के जवानों ने सोमवार 30 दिसंबर को नवेगांव खैरी में पेंच बांध जलाशय में स्थित पारशिवनी तहसील कार्यालय का दौरा किया ताकि नागरिकों को उनकी जान बचाने और पीड़ितों को निकालने के लिए समय पर सहायता प्रदान की जा सके। प्राकृतिक आपदाएं तहसील कार्यालय कर्मचारी, वन कर्मचारी, कृषि विभाग, सिंचाई विभाग, राजस्व विभाग, तलाठी, कोतवाल, पुलिस विभाग, पोस्ट कनान और पारशिवनी पुलिस अधिकारी, सिपाही, पुलिस पाटिल आदि को आपदा की स्थिति में खोज और बचाव कार्य कैसे करे, नाव को कैसे संभाले और खुद को और नागरिक को बाढ़ से कैसे बचाए, इस पर मार्गदर्शन देकर रंग प्रशिक्षण आयोजित किया गया। इस अवसर पर तहसीलदार प्रशांत सांगड़े, बोर्ड अधिकारी जगदीश मेश्राम, कोतवाल, कृषि विभाग के किशन थोबरे, सिंचाई विभाग के अभियंता विशाल दुपारे, वन कर्मचारी सुरेश भोयर, सरपंच अधिकारी, कनान थाने के कर्मचारी और पुलिस पाटिल सहित सामाजिक कार्यकर्ता मौजूद थे। लगातार बारिश के कारण तोतलाडो और पेंच बांधों में बाढ़ की स्थिति बढ़ गई है और पेंच नदी के माध्यम से कनान नदी में पानी छोड़ने के लिए पेंच के चौदह गेट खोल दिए गए हैं। इनमें पेंच नदी के किनारे सालई, कालाफाटा, नयाकुंड, बखारी, पिपला, गवना, गरंडा, नांदगांव, एसंबा और कनान के तट पर घाटरोना, जूनी कामठी, गादेघाट, पिपरी, सिहोरा, खंडाला, नीलज, सिंगरदीप, बोरी सिंगोरी शामिल है। समाजसेवियों व तहसील व जिला आपदा प्रबंधन दस्ते ने रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है।
बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। अभ्युदय पाइल्स लेजर हॉस्पिटल, लोहार समाज भवन के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।